नमस्कार दोस्तों, GovExamInfo में आपका स्वागत है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर वन आरक्षी भर्ती परीक्षा को लेकर जो sit report जारी करनी होनी थी वो जारी हो चुकी है और 15 अक्टूबर 2020 को ये ऑफिशियली यहाँ पर जो संवाद के रूप में यहाँ पर जारी किया गया है, जांच report प्रकाशन जो संवाद के रूप में जारी किया गया है, ये आज ही जारी किया गया है। तो इसमें देखते हैं कि क्या बातें कही गई हैं। देखिए यहाँ पर कहा गया है कि वन आरक्षी भर्ती परीक्षा से संबंधित सभी अभ्यर्थी अवगत हैं कि इस लिखित परीक्षा में ब्लूटूथ डिवाइस के उपयोग की बात प्रकट हुई थी, वह इसकी जांच एसआईटी द्वारा की जा रही है। इस परीक्षा को निरस्त करने की मांग को लेकर आंदोलन आदि भी हुए। व पहले भी आयोग ने सभी अभ्यर्थियों को यह सूचित किया था कि यह एक सीमित नकल का मामला लगता है और आयोग इस मामले की जांच report प्राप्त होने के बाद इस पर निर्णय लेगा। बीच में भी आयोग द्वारा सभी अभ्यर्थियों को सूचित किया गया कि जांच report अभी तक आयोग को प्राप्त नहीं हुई है। देखिए, दिनांक 8/10/2020 को प्रथम जांच report आयोग कार्यालय में प्राप्त हुई। इस पर आयोग की पूर्ण बैठक 14 अक्टूबर 2020 में विचार किया गया व यह निर्णय लिया गया कि प्राप्त जांच आख्या जनहित में अभ्यर्थियों के लिए सार्वजनिक कर दी जाए व आगामी तीन दिनों में इस परीक्षा देने वाले अभ्यर्थियों से भी उनका फीडबैक प्राप्त कर लिया जाए, क्योंकि इस परीक्षा के अभ्यर्थियों इन इसमें मुख्य पक्ष है, यानी कि जो कैंडिडेट है उन्हीं का यहाँ पर ये मुख्य पक्ष है। देखिए, इस दृष्टि की से जांच आख्या को सार्वजनिक किया जा रहा है। जांच आख्या यथावत दी गई है। तो देखिए, इसको ध्यान से हम पढ़ते हैं कि इसमें क्या कहा गया। तो देखिए, उपरोक्त संबंध में सादर अवगत कराने की दिनांक 16/2/2020 को Uttarakhand uksssc द्वारा जनपद देहरादून द्वारा Uttarakhand राज्य में फॉरेस्ट गार्ड के 1218 पदों पर नियुक्ति हेतु परीक्षा आयोजित की गई थी। दिनांक 17/2/2020 यानी कि 17 फरवरी को ये परीक्षा में नकल कराए जाने के लिए के संदर्भ में हरिद्वार में वादी आलोक हर्ष के तहरीर पर कोतवाली मंगलौर में जो 144 2020 धारा 240 भव, भादवी व जनपद पौड़ी गढ़वाल में कोतवाली पौड़ी पर वादी गोपाल सिंह की तहरीर पर चौदह बीस धारा एक चार सौ बीस, एक सौ बीस बी I P C पंजीकृत किया गया था। तो इन धाराओं के तहत ये नकल की बात यहाँ पर जो है इसकी report दी गई थी। पंजीकृत अभियोगों की विवेचनात्मक कार्यवाही से प्रकाश में आया कि परीक्षा में अभ्यर्थी द्वारा नकल करने के लिए ब्लूटूथ डिवाइसेस जिसमें कि ऑटो रिसीव द्वारा इनकमिंग कॉल की सुविधा उपलब्ध थी, ले जाई गई थी। यानी कि इसकी ये बात साफ हुई थी कि जो ब्लूटूथ डिवाइस है उससे नकल की गई थी। देखिए, जनपद हरिद्वार में पंजीकृत मुकदमे में ये प्रकाश, यह प्रकाश में आया है कि अभियुक्त श्री रचित पुंडीर जिसकी ड्यूटी कक्ष निरीक्षक के रूप में B S M inter college Roorkee में थी, द्वारा अभियुक्त राहुल को परीक्षा से कुछ समय पूर्व प्रश्नों पत्रों की फ़ोटो खिंचवा दी गई थी। यानी कि पहले यहाँ पर जो फ़ोटो है वो दे दी गई थी यहाँ पर। और उक्त माध्यम से उपलब्ध प्रश्न पत्र के हलकर्ता अभ्यर्थियों को उनके ब्लूटूथ डिवाइस पर कॉल कर उत्तर बता रहे थे। तो यहाँ पर आंसर्स दिए जा रहे थे। इसी जो यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन पेपर था, जो लीक हुआ था, ब्लूटूथ पेपर जो फ़ोटो द्वारा लीक हुआ था, उसी को देखकर यहाँ पर आंसर्स बताए जा रहे थे ब्लूटूथ डिवाइस के माध्यम से। अभियुक्त गणों व परीक्षार्थियों से बरामद ब्लूटूथ डिवाइस की आईएमईआई का अवलोकन करने पर ज्ञात हुआ कि परीक्षा में नकल कराने के लिए प्रयोग में लाई गई ब्लूटूथ डिवाइस का एक ही आईएमईआई है। परीक्षा में हुई नकल का एक्सटेंट जानने के लिए डिवाइस की आईएमईआई और सीआईयू कार्यालय के माध्यम से रन कराई गई। संबंधित कंपनियों द्वारा अपने नेटवर्क से संबंधित नंबर उपलब्ध कराए गए। बयानों, गवाहों, आईएमईआई रन, सीडीआर आदि के फलस्वरूप प्राप्त नंबरों का प्रयोग परीक्षा के दिन दिनांक 16 फरवरी 2020 को प्रथम व द्वितीय पाली में जनपद हरिद्वार, पौड़ी व देहरादून में ब्लूटूथ डिवाइस के माध्यम से अधिकतम सत्तावन अभ्यर्थियों द्वारा परीक्षा में नकल के लिए किया गया था। यानी कि कुल सत्तावन अभ्यर्थियों ने ये इसका उपयोग किया था डिवाइस का, और कुल सत्तावन अभ्यर्थियों के इसमें नकल करने की बात सामने आई। पूर्व प्रयासों से प्राप्त साक्ष्यों के आधार पर यहाँ पर कुल इकतीस अभ्यर्थियों को चिन्हित किया गया है, जबकि जो छब्बीस हैं उसका अभी उसकी जांच हो रही है। यहाँ पर कुल मिलाकर यहाँ पर इकतीस अभ्यर्थियों की जांच हो चुकी है, यानी कि नकल की बात की पुष्टि हो चुकी है अभ्यर्थी द्वारा। जो यहाँ पर I M E I run है, सी डी आर है, गवाह है, इन सभी द्वारा ये बात साफ हो चुकी है। देखिए यहाँ पर इसके अलावा नकल के लिए प्रयोग में लाई गई डिवाइस के लोकेशन के आधार पर जनपद पौड़ी गढ़वाल, हरिद्वार व देहरादून में बाईस परीक्षा केंद्रों को चिन्हित किया गया। देखिए काफ़ी बड़ी संख्या में यहाँ पर जो केंद्र है उसे चिन्हित किया गया है। किसी परीक्षा केंद्र की किस पाली में नकल हुई यह विवरण संलग्न चार्ट में दर्शाया गया है, जो नीचे दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पर जनपद हरिद्वार में पंजीकृत अभियोग में तमामी विवेचनात्मक कार्रवाई, बयान वादी, बयान गवाह, निरीक्षण, ये सारी चीज़ें करने के बाद जो साक्ष्यों के आधार पर अभियुक्तगण, पहला है यहाँ पर मुकेश सैनी, दूसरा है रचित पुंडीर, तीसरा है संदीप पुत्र कृष्णपाल, राहुल दिशांत और इनके विरुद्ध 420, 120 B I P C, 66 D I T act, I T act के तहत, चूँकि ये मोबाइल फ़ोन और ब्लूटूथ डिवाइस द्वारा यहाँ पर किया गया तो I T act यहाँ पर लगाया गया है। वह अभियुक्त शहनवाज उर्फ मुन्नू के विरुद्ध जुर्म धारा 420, 120 बी और आई 120 बी I P C बखूबी साबित होने पर आरोप पत्र संख्या एक सौ बत्तीस दो हज़ार बीस दिनांक सत्रह चार दो हज़ार बीस किताब पर माननीय न्यायालय में प्रेषित किया जा चुका है। इनके विरुद्ध शीघ्र ही आरोप पत्र प्रेषित किया जाएगा। अन्य छब्बीस अभ्यर्थियों को चिन्हित कर, चिन्हित करने का प्रयास जारी है। वर्तमान में विवेचना प्रचलित है। तो ये देखिए पूरा रिपोर्ट यहाँ पर दी गई है।
इसके अलावा भी पौड़ी गढ़वाल के जो अभियुक्त हैं उनके डिटेल्स यहाँ पर दिए गए हैं, उन पर कौन सी धाराएँ लागू हुई है। कुल मिलाकर यहाँ पर ये तो नहीं कह सकते हैं कि छोटी संख्या में यहाँ पर जो नकल हुई है, काफ़ी बड़ी संख्या में 22 सेंटर्स पर इस पर जांच की गई है।